हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? एंड अभी जस्ट TDS Return की जो ड्यू डेट है वो ओवर हुई है और TDS Return में हमसे कई बार गलती हो जाती है। और ये गलती एक्चुअल में क्या होता है कि हम TDS का जब रिटर्न फाइल करते हैं तो जिसका भी हमने TDS डिडक्ट किया है उसके पैन पर वो शो करता है। तो अगर हमसे TDS Return को फाइल करने में कोई भी मिस्टेक या एरर हो जाती है तो सामने वाली पार्टी को उसका TDS का क्रेडिट नहीं मिल पाता है। तो ये प्रॉब्लम होती है कि हमें TDS के रिटर्न को रिवाइज करना पड़ता है। तो अगर TDS के रिटर्न में कोई भी गलती हो जाती है तो हम उसको करेक्ट कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं। तो किन किन गलतियों को हम रिवाइज कर सकते हैं, किसको रिवाइज नहीं कर सकते हैं, वो हम देखेंगे। कैसे रिवाइज करना है वो भी देखेंगे प्रैक्टिकल स्टेप टू स्टेप। इसमें देखिए, सबसे पहले ट्रेसेस के साइड साइड पे हमें जाना है और वहां से कॉन्सो फाइल डाउनलोड करना होता है। बिना कॉन्सो फाइल डाउनलोड करे हम TDS के रिटर्न को रिवाइज नहीं कर सकते हैं। पहली बात क्लियर हो गई, ठीक है। कॉन्सो फाइल के रिक्वेस्ट करने के लिए, डाउनलोड करने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, चालान की डिटेल होनी चाहिए, उस चालान के अगेंस्ट में जितने डिडक्टी हैं उनकी डिटेल होनी चाहिए, और जो हमने TDS का रिटर्न फाइल करा है उसका जो टोकन नंबर होता है वो हमें चाहिए होता है। आइए मैं आपको सीधे लेके चल रहा हूँ साइट के ऊपर। जाना है हमें लॉगिन करने के बाद स्टेटमेंट पर, फिर जाना है रिक्वेस्ट फॉर कॉन्सो फाइल पर, और जिस भी क्वार्टर का रिटर्न हमें रिवाइज करना है पहले तो हमें सेलेक्ट करना है फाइनेंशियल ईयर, फिर जिस क्वार्टर का हमें रिटर्न रिवाइज करना है वो करना है सिलेक्ट। जो भी फॉर्म है 24, 26 जो भी है वो करेंगे सिलेक्ट, और फिर करना है गो पे क्लिक। पूरा ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। इसमें हमसे क्या-क्या डिटेल मांग रहा है। जब हम अपना ओरिजिनल TDS का रिटर्न फाइल करते हैं तो हमें एक 16 डिजिट का टोकन नंबर मिलता है, ठीक है, वो हमें यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद अब देखिए, हर मंथ में, हर क्वार्टर में 3 मंथ होते हैं, हर मंथ का अलग-अलग चालान होता है। तो जब हम चालान पे करते हैं तो वहाँ पर हमें कुछ डिटेल मिलती है, जैसे BSR कोड, किस दिन हमने चालान को डिपॉजिट किया है वो डेट चाहिए होती है, चालान सीरियल नंबर चाहिए, चाहिए होगा, और उस चालान का अमाउंट चाहिए होगा, ठीक है। वो यहाँ पर फिल करने के बाद नीचे आइए। अब उस चालान के अगेंस्ट में आपने कितने पर्सन का TDS डिडक्ट करा है, हो सकता है चालान की अमाउंट हो 10,000, उसके अगेंस्ट में आपने 3,000, 3,000, 3,000 एंड 1,000 फोर पार्टी का TDS डिडक्ट करा है। या ये हो सकता है कि हर चालान के अगेंस्ट में एक ही पार्टी हो। तो अगर किसी चालान के अगेंस्ट में 3 या 3 से ज़्यादा पार्टी हैं तो हमें यहाँ पर सिर्फ 3 पार्टी की डिटेल देनी होती है, पैन नंबर और जितना अमाउंट का TDS काटा है। और अगर किसी चालान के अगेंस्ट में तीन से कम है तो वो हमें यहाँ पर पे एंटर करना है। अगर दो हैं तो दो की डिटेल, एक है तो एक की डिटेल। हाँ, लेकिन अगर तीन से ज़्यादा हैं तब अगर आप एक या दो डिटेल दोगे तो यहाँ पर ये प्रोसीड नहीं करने देगा। तो अगर चालान के अगेंस्ट में तीन से ज़्यादा हैं तो यहाँ पर तीन की डिटेल देनी है, तीन से कम है तो जितने भी हैं उनकी डिटेल यहाँ पर देनी है। प्रोसीड करेंगे, प्रोसीड करने के बाद कॉन्सो फाइल की रिक्वेस्ट यहाँ पर जनरेट हो जाएगी। उसको डाउनलोड कैसे करेंगे, डाउनलोड पे जाएंगे, रिक्वेस्टेड डाउनलोड पे जा करके व्यू ऑल पे करना है यहाँ पर क्लिक, और यहाँ पर देखिए अवेलेबल आ जाएगा। जब यहाँ पर ये अवेलेबल स्टेटस आ जाए इट मीन्स आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड कैसे करना है, इसके ऊपर क्लिक करके एच टी टी पी डाउनलोड पे आप क्लिक करोगे तो ये यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। ये जिप फाइल होती है, इसको फिर क्या ओपन करने के लिए पासवर्ड होता है, वो पासवर्ड क्या होता है, टेन अंडरस्कोर रिक्वेस्ट नंबर। जो भी TDS का डिडक्टर है, जिसका हम TDS का रिटर्न रिवाइज कर रहे हैं, उसका ten number underscore request number. Sir ये रिक्वेस्ट नंबर कहाँ से मिलेगा, तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, ये आ रहा है रिक्वेस्ट नंबर। ये हमें डाउनलोड, रिक्वेस्टेड डाउनलोड पे जाना है, व्यू ऑल पे जाना है, और यहाँ पर देखिए आपको रिक्वेस्ट नंबर मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आ, ये फाइल डाउनलोड हो जाएगी। इसको जब हम एक्सट्रैक्ट करेंगे तो हमसे पासवर्ड मांगेगा। पासवर्ड जैसे ही हम एंटर करेंगे तो TDS फाइल जनरेट हो जाएगी। अब इसको हमें अपने TDS के सॉफ्टवेयर में ओपन करना है। वो कैसे करना है, अब TDS का सॉफ्टवेयर डाउनलोड कैसे करना है, ये हम लोगों ने कई वीडियो में डिस्कस करा हुआ है। अगर आपने नहीं देखा है तो TDS फाइलिंग का फ्री कोर्स हमारे channel पर अवेलेबल है। प्लेलिस्ट सेक्शन, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके आप देख सकते हो। मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहां से भी क्लिक करके videos देख सकते हैं। यहां से करेंगे छब्बीस क्यू। अब रेगुलर या करेक्शन, हमें करेक्शन करना है तो करेक्शन पे करेंगे क्लिक। उसके बाद कह रहा है या तो सेव्ड फाइल यहां से ओपन करिए या कंसोलिडेटेड फाइल ओपन करिए। जो कॉन्सो फाइल हमने डाउनलोड करी है वो यहां से हमें इंपोर्ट करना है। क्लिक करेंगे इसके ऊपर, जहां भी आपने उसको सेव किया हुआ है वहां पर जाने के बाद आप इसको जा करके ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद अब हमारा काम स्टार्ट होगा TDS के रिटर्न को रिवाइज करने का। यहां पर आएंगे, अब देखिए ये हमसे पूछ रहा है अपडेट करना है, जिस भी चालान या जिस भी डिडक्टी को आपको अपडेट करना है वहां पर है पहले आपको जाके अपडेट पे क्लिक करना है। उसके बाद देखिए क्या क्या चीज़ें हम लोग चेंज कर सकते हैं। TDS का अमाउंट अगर गलत है तो वो चेंज कर सकते हैं। Surcharge, education cess, interest, fees, penalty, तो ये हम चेंज कर सकते हैं। उसी तरह हम अगर बीएसआर कोड गलत हो गया है वो भी चेंज कर सकते हैं। ठीक है सर। डेट जिस दिन डिपॉजिट हुआ है वो भी हम लोग चेंज कर सकते हैं। ठीक है सर। चालान अमाउंट हम लोग ठीक कर सकते हैं। ओके सर। तो ये सारी चीज़ें हम लोग चेंज कर सकते हैं चालान की डिटेल में। अच्छा, डिडक्टी में हम लोग क्या क्या चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर आएंगे और अपडेट, अगर सिर्फ पैन अपडेट करना है, हो सकता है पैन गलत पड़ गया हो, अगर सिर्फ पैन को करना है करेक्ट तो पैन अपडेट पे जाएंगे, अदरवाइज और कुछ अपडेट करना है तो अपडेट पे क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर क्या क्या चीज़ें चेंज कर सकते हैं। सेक्शन चेंज करने के लिए आ रहा है, सीरियल नंबर चेंज कर सकते हैं, डिडक्टिव रेफरेंस नंबर चेंज कर सकते हैं, पैन नंबर भी चेंज कर सकते हैं, नेम चेंज कर सकते हैं, जिस दिन पेमेंट किया है वो चेंज कर सकते हैं, अमाउंट जो पे हुआ है हो सकता है इसमें गलती हो गई हो, ये भी ठीक कर सकते हैं, TDS की डिटेल चेंज कर सकते हैं, surcharge, education cess, date of deduction भी चेंज कर सकते हैं और रेट ऑफ TDS भी चेंज कर सकते हैं। सर ये कैसे पता चल रहा है कि हम क्या-क्या चेंज कर सकते हैं? देखिए जो भी चीज़ व्हाइट कलर से हाईलाइट हो रही है वो हम करेक्ट कर सकते हैं और जो व्हाइट से मतलब जो हाईलाइट नहीं हो रही है वो हम उसको ठीक नहीं कर सकते। तो ऑलमोस्ट सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर करेक्ट कर सकते हैं। करेक्ट करने के बाद फिर क्या करना है सर, क्रिएट फाइल पे जाना है। क्रिएट फाइल पे जाने के बाद डॉट सी एस आई फाइल ये हमसे पूछ रहा है। TDS का रिटर्न रिवाइज करने के लिए हमारे पास कौन सो फाइल तो होनी ही चाहिए, डॉट सी एस आई फाइल भी होनी चाहिए। अब ये कैसे डाउनलोड करना है ये भी हम लोग इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं, इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अभी मैं इसको यहाँ पर डिस्कस नहीं करता हूँ। यहाँ से हम लोग डॉट सी एस आई फाइल को भी इंपोर्ट कर लेंगे, मैंने डाउनलोड किया हुआ है। उसके बाद जो कॉन्सो फाइल हमने अभी डाउनलोड करी थी वो हम यहाँ पर उसको इंपोर्ट कर लेते हैं। ये है हमारी कॉन्सो फाइल और यहाँ पर जिस फोल्डर में हमें फाइल को जनरेट करना है, जो अपलोड करते हैं हम लोग Income Tax की साइट पर, उसका हमको यहाँ पर पैथ दे देना है। अगर फोल्डर नहीं बना है तो हम लोग यहाँ से नया फोल्डर भी बना सकते हैं TDS फाइल का, और इसके ऊपर करेंगे क्लिक, सेव, और यहाँ से करेंगे वैलिडेट। अगर कोई गलती नहीं है तो यहाँ से जनरेट हो जाएगा। जनरेट होने के बाद एक फाइल आपके फोल्डर पे जनरेट हो जाएगी।
मैं इसको यहाँ से एग्जिट कर रहा हूँ। उस फाइल को फिर आपको जिप में कन्वर्ट करना है और Income Tax की साइट पे जाके अपलोड कर देना है। अब जिप फाइल कैसे बनानी है, कैसे Income Tax की साइट पे अपलोड करना है, ये भी हमने TDS Return के जो हमारा कोर्स है कवर किया हुआ है। तो मैं वो वहाँ पर नहीं दूंगा, नहीं बताने वाला इस वीडियो में। हमारा फोकस है कि TDS के रिटर्न को रिवाइज कैसे करना है। तो इस वीडियो में हमने ये देखा कि कैसे कौन सा फाइल डाउनलोड करनी है और कैसे इंपोर्ट करना है और किन किन चीज़ों को हम लोग TDS Return को रिवाइज करते समय करेक्ट कर सकते हैं। ऑलमोस्ट सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर करेक्ट कर सकते हैं। तो बहुत ही इजी प्रोसेस है। जैसे हम लोग ओरिजिनल रिटर्न फाइल करते हैं वैसे ही हम लोग रिवाइज रिटर्न भी फाइल करेंगे, कोई नया प्रोसेस नहीं है, बस एक नया स्टेप ऐड हो जाता है। जिस भी रो में आपको चेंज करना है वहां जाके आपको क्या करना है, सेलेक्ट करना है अपडेट। उसी तरह चालान में जाना है, चालान में जाने के बाद भी जिस भी चालान की डिटेल, डिटेल को आपको करेक्ट करना है वहां पर जाके आपको अपडेट पे क्लिक करना है। बाकी पूरा प्रोसेस जैसे TDS Return को फाइल करने का होता है वही होता है। तो बहुत ही इजी प्रोसेस है, क्योंकि अभी 15 जून तक हमें फॉर्म 16 जनरेट करना है। तो हो सकता है जब आप फाइल जनरेट करो तो आपको कुछ एरर मिले, किसी का पैन गलत है, किसी का अमाउंट गलत है, किसी का TDS का रेट गलत है, किसी का TDS गलत है। तो इसलिए ये वीडियो बनाया जा रहा है कि आपको पता हो कि फॉर्म 16 जनरेट करने से पहले गलती जो हो गई है उसे कैसे करेक्ट करना है। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के लिए हमारे channel CA Mitra24 को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले नॉलेजेबल
वीडियो में।